Hello friends, welcome to our channel Effective Study. आज हम संयुक्त संख्या का जोड़ घटाव करने की ट्रिक सीखेंगे, यानी कि जो मिक्स्ड नंबर होते हैं इस तरह के सही बटे वाले जो संख्याएं होती हैं उनका यह जोड़ घटाव हम कैसे करेंगे उसकी हम ट्रिक देखेंगे यहाँ पर। तो जनरली ऐसे क्वेश्चंस को करना काफ़ी मुश्किल होता है, इस तरह की संख्याएं देखकर ही करने में मतलब जैसे लोगों की हिम्मत नहीं होती। तो मैं आज आपको एक ट्रिक बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले जो कन्वेंशनल तरीका है, जो पुराना तरीका है, उसको देखेंगे कि आप कैसे करते हैं। तो अभी तक आप जो करते आए हैं वो इस तरह से करते होंगे, आ, सही बटे में ये संख्याएं हैं, इनको पहले सिंपल परिमेय संख्याओं में आप चेंज करते हैं, जैसे कि नौ तीन सत्ताईस और दो उनतीस बटा तीन, ठीक है ना, इन दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं और इसको ऐड करते हैं, अपॉन में वही संख्या आती है, तेईस दूनी छियालीस और एक सैंतालीस बटा दो माइनस सोलह चौको चौंसठ और तीन सड़सठ बटा चार और पैंतीस और छः का आप गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ दस और पाँच दो सौ पंद्रह बटा छः। और इसके बाद का जो प्रोसीजर है वो है आप पहले इनका एलसीएम निकालेंगे, तीन दो चार छः का एलसीएम जो कि बारह आप आसानी से निकाल सकते हैं, लेकिन इसके बाद इसको करने में काफ़ी मुश्किलें होंगी। जैसे तीन का आप बारह में भाग दोगे चार मिलेगा, चार का आप इसमें गुणा करेंगे तो सीधी सी बात है इसमें आपको काफ़ी समय लगेगा इस प्रोसीजर में और काफ़ी बड़े आपको मल्टीप्लाई भी करने पड़ेंगे। तो दोस्त इस तरह से करने की मेरी हिम्मत तो नहीं हो रही, यदि आप अगर इस तरीके से कर रहे हैं तो आप अपना बहुत ही अधिक समय खराब कर रहे हैं। तो जो इसके लिए एक्चुअल मेथड है या जो ट्रिक हम कहेंगे वो मैं यहाँ आपको सिखाने वाला हूँ, तो उसके लिए प्लीज़ आप ये पूरा वीडियो देखिए अंत तक, ताकि आप इस ट्रिक को बहुत ही आसानी से समझ पाएँ और इस तरह के सवालों को जो है वो बिल्कुल चुटकियों में बिना डरे कर पाएँ। तो देखिए इस तरह के सवाल की जो एक्चुअल ट्रिक है वो क्या है, यहाँ पर मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ इसकी। जैसे कि संख्या है तो इनमें आप आगे वाली संख्या देख लीजिए, जो पूर्ण संख्या जो दी गई है, जो पूर्णांक इसमें दिए गए हैं उनको आप अलग सॉल्व कर लीजिए। जैसे नौ और तेईस जो है ट्वेंटी थ्री जो है वो माइनस में है, माइनस में सिक्सटीन है और प्लस में थर्टी फाइव है। तो जो आगे पूर्णांक संख्याएं थी मैंने उनको अलग से नोट कर लिया और इनको हम अलग सॉल्व करेंगे। और साथ ही साथ जो संख्याएं परिमेय हैं जो पूर्णांक में नहीं है उनको आप अलग लिख लीजिए और उनको अलग सॉल्व कर लीजिए, ठीक है ना। तो इसको प्लस साइन के साथ अलग करेंगे इन सभी को, two upon three minus one upon two minus three upon four and the last plus five upon six, ठीक है ना। तो जो परिमेय संख्या थी उनको हमने अलग लिख लिया। चलिए अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, थर्टी फाइव और नाइन प्लस प्लस के ऐड कर लेंगे, ये हो जाएगा फोर्टी फोर और ट्वेंटी थ्री और सिक्सटीन माइनस माइनस के ऐड करेंगे तो थर्टी नाइन। चलिए फोर्टी फोर में से थर्टी फाइव थर्टी नाइन माइनस होगा तो फाइव मिलेगा हमको, तो ये स्टेप सॉल्व हो गया। प्लस थ्री टू फोर सिक्स इनका आप एलसीएम लेंगे तो आपको क्या मिलेगा ट्वेल्व, तो थ्री फोर चार बार जाएगा, चार दूनी आठ, दो का जाएगा यहाँ पर छः, चार का जाएगा तीन बार, तीन का नौ और छः का जाएगा दो बार, पाँच दूनी दस। चलिए इनको हम सॉल्व कर लेंगे। ये प्लस में आएगा दस और आठ अठारह और नौ छः पंद्रह, अठारह में से पंद्रह गया तो बचेगा तीन बटे बारह यानी कि एक बटा चार। और जैसे कि हमने अलग करके लिखा था वैसे ही अलग को एक साथ लिख सकते हैं हम यहाँ पर, तो ये हो जाएगा पांच सही एक बटा चार। तो इस तरह के मेथड में जो है वो आपको समय भी कम लगेगा और उस समय का कम होने का कारण ये है कि इसमें जो कैलकुलेशन है वो बहुत सिंपल होगी। आपको किसी भी बड़ी संख्या का मल्टीप्लाई नहीं करना, कुछ भी बड़ी संख्या को घटाना नहीं है, छोटी छोटी कैलकुलेशन इसमें होंगी और इसको आप आसानी से कर पाएंगे। हम इसमें एक एग्जाम्पल और देखेंगे ताकि आपको ये ट्रिक आसानी से समझ में आ जाए। जैसे कि है एक सौ सत्रह सही दो बटा पांच प्लस तेरह सही एक बटा पांच माइनस चौहत्तर सही दो बटा तीन। तो दोस्त इस तरीके के सवाल को पुराने तरीके से ना मैं कर सकता हूं और अगर आप भी करोगे तो बहुत ज्यादा समय लगेगा, गलती हो गलती होने की पूरी पूरी संभावना है। तो इसको हम अपनी ट्रिक से करने वाले हैं। कैसे, एक सौ सत्रह, तेरह और चौहत्तर को पहले अलग से कैलकुलेट कर लीजिए। तो एक सौ सत्रह और तेरह ये प्लस होंगे तो हो जाएगा कितना एक सौ तीस, और चौहत्तर उसमें से माइनस कर दीजिए तो एक सौ तीस में से सत्तर गया साठ, चार और माइनस कर दीजिए साठ में से तो छप्पन, ये हो गया इनका डिफरेंस। चलिए अब इसके बाद इनको अलग सॉल्व कर लीजिए, दो बटा पांच और एक बटा पांच माइनस दो बटा तीन, तो दो बटा पांच और एक बटा पांच हो जाएगा तीन बटा पांच और माइनस दो बटा तीन करेंगे तो ये हो जाएगा तीन का नौ, पांच दूनी दस, तो नौ में से दस जाएगा, माइनस का एक बचेगा और बटे में आएगा पंद्रह। तो चलिए अब हम इनको छप्पन माइनस एक बटा पंद्रह को डायरेक्ट नहीं लिख सकते कि छप्पन सही एक बटा पंद्रह, क्योंकि यहाँ माइनस साइन आ गया, प्लस साइन होता तो हम इसको डायरेक्ट कर सकते थे। तो प्लस साइन लाने के लिए हम इसमें से पचपन में से एक अलग कर लेते हैं और उसमें से हम एक बटा पंद्रह को माइनस कर देंगे। तो एक में से एक बटा पंद्रह माइनस होगा आ, तो हो जाएगा चौदह बटा पंद्रह, तो पचपन सही चौदह बटा पंद्रह है ना, एकदम आसान तरीका, डायरेक्ट हो गया। आ, मतलब कितनी जल्दी हुआ है सॉल्व और मुझे कोई भी तकलीफ नहीं हुई इसको सॉल्व करने में। वरना अगर आप वैसे चेंज करते तो सही बटे सही बटे को बटे में चेंज करने में ही आपके पसीने निकल जाते दोस्त। तो बहुत ही आसान तरीका है, इस तरीके से आप करिए और बेझिझक बिना डरे इन सवालों को चुटकियों में आंसर निकालिए। एक बार और हम रिवाइज कर लेते हैं इस तरीके को, अगर कोई दिक्कत है तो समझ में आ जाएगा। क्या करना है, जो पूर्णांक संख्या है उनको आप अलग सॉल्व कीजिए और उनके चिन्ह के साथ सॉल्व कीजिए। तो 117 प्लस तेरह माइनस चौहत्तर क्या आएगा, छप्पन, ठीक है ना। और दो बटा पांच प्लस एक बटा पांच माइनस दो बटा तीन, इनको अलग सॉल्व कर लीजिए, क्या आएगा, माइनस का एक बटा पंद्रह। तो प्लस साइन होता तो डायरेक्ट हम इसको लिख सकते थे छप्पन सही एक बटा पंद्रह, लेकिन माइनस साइन है तो हमने क्या किया, छप्पन में से एक अलग कर लिया और उसमें से ये माइनस कर दिया तो मिल गया चौदह बटा पंद्रह। अब लिख लिया हमने पचपन सही चौदह बटा पंद्रह। तो है ना बिल्कुल आसान तरीका। तो इस तरीके से जो भी मिक्स्ड नंबर की एडिशनल और Subtraction है, यानी कि संयुक्त संख्या जोड़ घटाव है, तो इन सवालों को आप आसानी से कर सकती हैं इस ट्रिक के द्वारा। उम्मीद आपको ये ट्रिक पसंद आई होगी। ऐसी और भी इंटरेस्टिंग ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल Effective Study को दोस्त सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को प्लीज लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you, good bye.